शुरू कर रहा हूं यह मैं आपके पास शेयर के साथ शेयर कर दूँगा इन केस अगर आपको आवाज नहीं आ रही तो आप रिकार्डिंग से सुन सकेंगे सही तरह से अरे लेक्टर टाम में जिसके वह पूछ लेखेश थोड़ा सा अब बता दें अब है इस लाइड की बात करने वेटे अब सार फर्स्ट की पहली की फर्स्ट की पहली के क्या यह बात बताओ ना जो सामने आपको स्क्रीन पर नदर आ रहा है उसके बारे में बताएं इसकी बात करने हैं क्या बात करने हैं इसकी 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 बात करन अच्छा इसी की आप बात करने हैं तो इसमें बेटे देखें कि कुछ सैट ऐसे होते हैं जिसमें मतलब आपके पास जो नंबर ओफ एलिमेंट्स हैं वो फाइनाइट नहीं होते ठीक है जिस तरह मतलब बहुत सारी सैट सम्यूज करते हैं प्रैक्टिस के अंदर जिसमें आप कहते हैं कि सैट उसमें इन जीजर भी आते हैं उसमें पॉस्टिव आफ इन 1976 स्थीचत कूं ऐसे कि यह च्च्च ऋब एक विकेंस थीजर पिर फाइब भी होगा और इसी तरह जब आप पॉजिटिव साइड पर जाएंगे तो यहां पे भी आपका जो सेट है वो टर्मिनेट नहीं होगा तो जब सेट नहीं होता उसमें अलिमेंट नए आते ही रहते हैं या मजूद होते हैं पहले से तो ऐसे सेट को आप इन फाइन जब आप प्रिलीन आएगा यह सेट केंटीनू करेंगा इसमें नंबर ओफ एलिमेंट को आप कर सकते तो जिसमें आप कर सकते कि नंगेंट कितनी है वो सेट जो होता है वो आपका इन फाइनाइट सेट होता है कुछ समझ आई है बेटा से बात करने इस जी बात करने बाद करें सर्फ बच्चे कह रहे हैं कि जए ना स्लेबस बहुत ज्यादा है मेड का थोड़ा काम कर दें बहुत ज्यादा स्लेबस है जी स्थ अगरे पूछे तो इतना ही रहेंगे तेरे अगर आप पूछे तोच्छी स्लेबर सक्म हैं अब कम अधिक लास टाइम इने में लिया था वो अथारा लेक्टर में से तर्फ दूरेशन कम है ना टाइम का पूछी सोची से नंत।परेश्न बहुत कम है और जाहएं उननी कि अधिक फारें सटन्सराट हो रहे हैं कि मैं नानीटींकिया मैं आपको मारा सब्सक्राइन के ऐसे सब्सक्राने हो पाणा टाये हैं, तुट स्विख शुन स्थिथ आपके फाइनल में में आपड हना है कुछ नहीं करना है कि एक वीक तो रहा गया बस नेक्स टीक है बस तर इस लाइट कर दें फिर नेक्स कर लेंगे फाइनल में तो बेटे में आपको वार फिजिकल में पड़ागे क्या तो लाइन में सब बड़ी प्रोग्मम ही थी प्लीस हर कर दें कैई अ क्या चुछ आप ऑन स्था कि अ कि अगरा वो टेखने दें दर के लेक्शर एंट बलकर नैं तक आप कर तो तीन लेटे तूँ था कर दो ताइसाथ सफसे पहले जहीं है शर्ट सपाले नहीं ही और लेक्ट नहीं तक सरे फाइनल नेक्स वीक से स्टार्ट हैं मंदे से नेक्स सब्सक्राइब नेक्स वीक दो स्लाइडें पड़ा दीजिए गाच्छे हो जाएंगे तो आज तीन स्लाइडें दूंगे नेक्स वीग मैं तो आज आठ कर लें मिट की मिटन की बिटन नाइन कह रहा हूं मैं अपस नाइन में सिर्व एक्जेंपल है कुछ पूछना मैं तो एक्स से आपको डूगे कि इसे पैपर किस पे होगा गूगल पर फांब पर गूगल को टॉगल पर गूगा जूँ प्र बहुत कर वाए कि नहीं कर वाया हूं पर नहीं करवाया है यह तौरी से डिश्ष क्लाश जुए नहीं सर तो करें ने वहां भी आपका मिटन ल प्रेजिए पर आगे सभी वो लोगी ने कलिया लेकिन उसके समझ नहीं आ रही है तो समझ आएगी आप पर ताइम असाइमेंट्स और प्रेजंटेशन इस नेच्ट पीड तो लोगन किया लेकिन वो पनी नहीं हो रहा है उसके समझ नहीं लगरी कुछ भी उस पर हर जगा को ह सब्सक्राइब कर लिया लोगन कर पाते हैं जी जी सर लोगन कर लिए लोगन हो गया है लोगन हो गया आप जिन लोगों का वो ज्वाइन होने में मसला रहे है ना वो बढ़िए अपने फर्स नेम और लास्ट नेम रोल नमबर जो है ना वो देने मैं आपको उदर एड कर देता हूं खुद से क्लास में जाला ठीग है ठीक है ठीक है ठीक है नाइन शामल हो गया तो आपका जो मिड़ का कूर्स है वो लेक्टर वन से लेकर लेक्टर नाइन तक इंकलूसिव है ठीक है नाइन शामल हो गया और कल जो है मिड़ जो हो स्केजूल करूंगा उसमें सिर्फ एम सी कूर्ट सजी कल पर ले वैसे एक टेस्ट ले ले अगर बच्चों को समझ आए तो ठीक है वरना बाद में फिर आप देखते क्यों इशू ना आए ना ऐसे कर ले लेता हो ना सभी आए मैं सभी मुश्किल आया आउट ओफ सीटी बैठा है इसने मैं साइवल बैठा हूं साइवल में इंटरनेट नहीं है इंटरनेट हैं पाइल पर से ही नहीं आरा क्लास सब्सक्राइब है तो पिर कम अ कल लेकल कले कल लेले पर्सों को फिर साइटेडे वाले दिन मिट लें Rahणी को मैं यह उनकाइब हो सकता है कि मैं गूगल फाम बना लूगा जिस में क्लिश्क दिलंकर कि बास्ति लोग जिस दिम सब को इतने जब लोग हो तो सब साथ नहीं चल सकते किसी को कंप्रोमाइज करना पड़ता है जी सब्सक्राइब एक संड़े की आ रही है तो जो भी जोए लोग जो उस पर क्लिक करेंगे उसी टाइम पे यह बैस्ट हो गया सार जी सर्थ संड़ी बैठ रहे हैं वह आपने उद्धर गूगल फार्म को बताना है कि संड़े बैस्टर यह संचर नहीं आप अग्यां और वेस्टन है कि ताइम उसके साथ लिखता हो गया है इतने बज़े लेना है आपको यह कपूल आई यह संड़े को इतने बज़े लेना ही है कि संड़े को प्रॉब्लम मेरी नानों की दैट तो ही उनका चलीशना सार तो बेटे आप उद्धर बता देना ना गुरूब में बता देना ना अपनी वह आप उदर दे देंगे और विकार लिए ले ले लें सार जी इस तरह हल नहीं होगा ऑनलाइन आपने उदर ही अपने यह जो जहां भी ज्यादा यह ठीक तो है इसके अलावा कोई वह आपने पूछना है कूर्स में से तो पूछ ले नहीं तो मैं फिर मितिंग रश्क पूछना है लेक्चर 12 में से पूछना है लेक्चर स्लाइड नमबर 24 एग में रुकेगा मैं आरहा हूँ आप पर लेक्चर स्लाइड नमबर 24 जी 24 जरी यह समय नहीं हारी कैसे जावा में मैं अपिं कि हुए यह यह जावा में जावा आव लोगों ने पढ़ दी है तारभी सी प्लस प्लस नहीं पढ़ी जावा नहीं पढ़ी तो यह ही था कि आप लोगों को एक बताना था कि यह जो फंक्शन्स हम पढ़ रहे हैं यह एक ऐसी चीज नहीं है जो कि सिर्फ मैथमेटिकल वर्ड में एक्जिस्स करती है इसकी रियलाइजेशन डिफरेंट लैंगुजिज में भी मुझी है ठीक है लाइक एक एग्जेंपल हमने यहाँ पे जावा की दे दी कि जावा में जो है वो आपका डिस्क्रीट फंक्शन जो है वो उसके लिए एक क्लास है जिसको आप मैप कहते है ठीक है और मैब में आप की वैल्यू पे इस देजिए इस तरह आपके पास फंक्शन में हर एक वैल्यू जो होती है डॉमेन की इसको डॉमेन की एक वैल्यू आती है इसी तरह जो यहाँ पे मैप होगा ना उसमें यह होगा कि जो आपका जिसमें एक आंटीजर और आप्की बैलीव perfect is अचिश्ठीर का फंक्ष्ट में एक इस तरgn जो और यह मेरी कुform cup जूँएन इंए एए एंएच्व और पॉट करेंद एे-स्यूदध्ट में में मेरे पास integer values है like मेरे पास 1 है मेरे पास 2 है मेरे पास 3 है मेरे पास किसी तरह करते करते 100 तक है मेरे पास 4-5 values है like मेरे पास A है मेरे पास B है मेरे पास C है उसके बार D है ठीक है अब A, B, C, D जो है वो आपके grades को correspond कर रहे है 1, 2, 3 से लेकर जो 100 तक अंटीजर है यह आपके marks को किसी भी subject के अंदर कॉर्सपॉंट करें तो इनकी मैं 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 बना सकता हूं like मैं कहता हूं कि 1 उसके उपर D grade आएगा, 2 के उपर D grade आएगा, 3 के उपर D grade आएगा, 40 तक D grade आना चुरू होगा 41 से आगे वो C grade होगा, इसी तरह 60 से आगे वो D grade होगा, तो इस तरह से जो मेरे functions है उनको अगर मैंने इसी language के अंदर यूज करना है, programming language के अंदर यूज करना है तो बहुत सारी programming languages ऐसी है जहां पर आपको यह facility अवेलेबल है कि वहां पर अपने functions नहां बना सकते हैं क्लियर हुआ ग्वेस्टन? सर यह समझ आगे है आगे है मेटे समझ आगे है यह सर आगे समझ सर यह कोटिंग पिर हमें याद रखने पड़ागी नहीं मेटे मैं नहीं इस से आप से पूछ रहा कुछ यह सिरब मॉटिवेशन होती है इस तरह की slides में मॉटिवेशन होती है उसका मतलब आपको यह बताना होता है कि जो आप नयात पड़ रहे हैं यह ऐसे कोई हवा में एक्जिस्स नहीं कर रहा है ठीक है इसकी रियलाइजेशन जो है में भी हैं प्रोग्रामिंग में भी करना चाहिए तो आप इन फंक्शन को यूज कर सकते हैं जो थोड़ा सा हिंटी दे रहे हैं क्या है कि बेट में बेटा आपके पास मैंने अभी बनाने हैं मुझे खुद नहीं पता कि बनेंगे जिद्रे कहां पूर निवगां से धिनेशन बही कर आएंगे एक लिए इस बनाएगा खुद धक्राइब ज्यादा देडिएगा आप लेदे बतार निया ताइम आपके बास जितने MCQ होंगे उससे तक्रीबन कहलें के डबल हो उतने लाइक 18 अगर MCQ मैं सोच रहा हूं तो मैं आपको 40 मिनट दूँ सार नहीं वो ठारा MCQ उसके सारे एक गंटा देते हैं सारे सारे टीचर्स ने एक गंटा दिया सारे टीचर्स ने एक गंटा दिया पूच नहीं वेटर 40 मिनट बहुत ज़्याद है आप सब्सक्राइब होंगे तो वह पहले परफॉर्म करके देखने पड़ेंगे उस पर ताइम ज्यादा लगए तरजी काइंडी एक गंटा करते हैं अपनी मरजी से कर लीजेगा मैंच अब याप जैसे मानी करें तो यह लेकिन आपने एक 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 गए चले बेटी के इसके अलावा कोई क्वेस्टन है आपका सर लेक्चर नाइन में है एक एक मन में लेक्टर नाइन कोई लेक्टर नाइन लेक्टर नाइन इस लाइन नमर पेते लीजे लेक्टर नाइन 14 14 जी सर ये बताद है इसमें देखें कि nth statement in the list of 100 statement ये है कि exactly n of the statement in this list are false पूचा गया है कि आप क्या conclusion जो ट्रा कर सकते है उसके बाद आपने ये बताना है कि part A को ही answer करना है कि अगर आप statement को tail कर देते हैं लाइक आप ये कहते हैं कि exactly नहीं है बटके at least n of the statements जो हो फाल है इसी तरह आपने part B को answer करना है अगर आपके बस 99 statement तो इसको next slide में मैंने explain किया होगा probably सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि statements हैं क्या तो as per question जो हमरे पर statement है वो ये पहली statement ये कह रही है कि exactly one of the statement जो फाल है दूसरी ये कह रही है कि दो statement फाल है तर्मयार में कोई आई statement होगी वो ये कह रही है कि I statement जो हम फाल है और last statement ये कह रही है कि 100 statements in this list फाल है तो इस जो list कौन सी है ये सारी statements जो है ये list है याद क्लियर हुआ आपको problem की जो understanding है अभी हमने इसको solve करना ने शुरू किया इसको समय ने शुरू किया लेकिन पहले आप ये देखें कि जो problem है वो आपको समझ में आ गया Hello जी सर problem समझ में आ गया कि आपको ये list क्या कह रहा है अच्छा मैं आपको जो एक मश्वरा दूँगा कि इस problem को समझने के लिए इसका size कम करने like 100 की जगा पे आप 4 statements लेका ठीक है P1 से लेकर P4 उस पे पी बन क्या कह रही होगी के exactly one statement in this list is false तू क्या कह रही होगी के 2 statement falls है 3 क्या कह रही होगी 3 statement falls है 4 ये कह रही होगी 4 statements falls है तो उसमें होगा क्या आप ये दे सकते हैं कि इन में से हर एक जो statement P1 और P2 को अगर देखे तो यह दोनों अकठी true नहीं हो सकते हैं इस पर गार करके मज़ें बताएं कि यह दोनों statements जोने P1 और P2 क्या यह अकठी true हो सकती है इसी तरह कोई भी दो statements जोने अकठी true नहीं हो सकते ठीक है इसके उपर थड़ा गार कीजिए जब यह चीज़ हमने decide कर ली कि कोई भी दो statements जो है वो कठी true नहीं हो सकती तो इसका मतलब यह है कि आपके बस सिरफ एक statement क्यों है वो true है ठीक है तो आपने वो statement नोटनी है कि कौन सी statement जब हो true ठीक है पैली statement को अगर आप true माल लेते हैं अब हम मैं थोड़ा से सर्च कर जो procedure है इसको थोड़ा elaborate करने की कोचिश करता हूँ कि अगर आप पहली statement को true माल लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि एक statement फाल है ठीक है एक statement फाल है वो कौन सी फाल है P2 फाल है P3 फाल है P4 फाल है P5 फाल है इसका मतलब हो गया लेकन अभी हमने यह डिसाइड किया था कि कोई भी दू स्टेट्मेंट जहां वो कठी ट्रू नहीं हो सकता इसका मतलब यह है आपकी जो P1 है वो फाल है इसी तरह P2 को जब आप लेके चलते हैं तो आप यह कहते हैं दू स्टेट्मेंट जो फाल है उनको आपको फिक्स करना पड़ता है कि कौन सी फाल है आप कहते हैं यह कि P3 और P1 फाल है अगर P3 और P1 फाल है इसका मतलब यह है कि P4 को ट्रू होना चाहिए P4 अगर ट्रू है तो वो कह रही है कि चार्ड स्टेटमेंट फाल ने और पीडू यह कह रही है कि दू स्टेटमेंट फाल नहीं है यहां पर भी आपका इस लिस्ट आर फाल से क्या होगा है कि वो जो statement जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, P-99 सिरफ वो true होगी, उसके अलाबा बाकी सारी फाल्स होगी. और सिरफ वो ही एक ऐसे statement होगी, तो इस condition को पूरा कर रही होगी, कि सिरफ एक statement false is true है और बाकी सारी फाल्स है. क्योंकि हर condition जो दूसी statement से, हार स्टेडमेन बुसी स्टेडमेन से जो व्यूचली एक्स्वूसिव है तो कथी टू नहीं हो सब्सक्राइब कुछ समय में आया बेटेज फ्रेस्टन अगर फिर 1 से 98 तक फाल्स होगी बाद से 98 तक भी फाल्स होगी और 100 पी 100 भी फाल्स होगी अगर 99 प्रू हो तब अगर 99 प्रू होगी चले बेटे यह मैं सेचे नेंड कर रहा हूं अनलस के अगर आपके पस कोई स्वाल है और अजिव आपको मैसेज कार दिया वर और नंबर वो ग्रूप में जॉइन कर लिए वह मैं बाद में देखोगा भी मैं ग्लासेश को देख रहा हूं और आपके जू क्वेस्टेंग को देख रहा हूं और आपके जू क्वेस्टन गुटाए पताये साइन्मेंट के लिए इसमें को समझ नहीं आई पेटें साइन्मेंट को अभी जो है वो मैं नहीं देख रहा, उसको घाय मैं देखरा उसको बाद ले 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 जी टीड के साइद ऑके सार के सार ठीक पेटे, अलाँख़ और आपेश अलाफू के सार अलापे चाहर ऑके सार अलाफू